दोस्तों, आज हमारी सोलर इंडस्ट्री ने एक ऐसा खुलासा किया है जिसने Azerbaijan की नींद को पूरी तरीके से उड़ाकर रख दिया है। दरअसल पूरा मामला कुछ इस प्रकार है कि Armenia पिछले लंबे समय से भारत से खूब दबाकर हथियारों की खरीद कर रहा है, जिनको देखकर इस समय Azerbaijan की टेंशन बहुत ही ज्यादा बढ़ी हुई है, क्योंकि इस समय Azerbaijan को जिन दो देशों से सपोर्ट मिलता था, अब Azerbaijan को वो सपोर्ट नहीं मिल पाएगा, क्योंकि इस समय इजराइल तो हमास के साथ युद्ध में व्यस्त है, जिस कारण इजराइल Azerbaijan को हथियारों की सप्लाई नहीं कर पाएगा और दूसरी तरफ तुर्की भी Azerbaijan को हथियारों से सपोर्ट नहीं कर पाएगा, क्योंकि इस समय तुर्की के अंदर एर्दोगान की गद्दी खुद ही खतरे में पड़ चुकी है और ये Armenia के पास अपनी जमीन को वापस लेने का सबसे अच्छा मौका होने वाला है। इस मौके का फायदा उठाकर अब से एक हफ्ता पहले ही Armenia ने Azerbaijan को धमकी देते हुए बोला था कि एक हफ्ते के अंदर अंदर जिस जमीन पर तुमने हमारी कब्जा किया है उस जमीन को हमारी वापस कर दो, नहीं तो हमारे साथ जंग के लिए तैयार हो जाओ। और Armenia की इस धमकी को आज पूरा हफ्ता हो चुका है, लेकिन अभी तक भी Azerbaijan ने जमीन को खाली नहीं किया है, जिससे इस बात के चांसेस बहुत ही ज्यादा हाई हैं कि आने वाले एक से दो दिनों के अंदर अंदर ही Armenia की तरफ से Azerbaijan के ऊपर हमला किया जा सकता है। लेकिन आप कहेंगे कि Armenia तो Azerbaijan से पहले ही दो बार युद्ध हार चुका है, तो Armenia इतने ज्यादा कॉन्फिडेंस से Azerbaijan को धमकी क्यों दे रहा है? इस बात के पीछे कारण यह है कि इस समय Armenia के पास अच्छी खासी क्वांटिटी में हथियार हो चुके हैं, जिनकी मदद से काफी आसानी से Armenia की सेना Azerbaijan की सेना को धूल चटा सकती है। और अब तक Armenia के पास कितने हथियार पहुंच चुके हैं, इस बात का खुलासा सोलर इंडस्ट्री की तरफ से किया गया है, क्योंकि आज सोलर इंडस्ट्री की तरफ से बताया गया है कि अब तक Armenia ने भारत से 2000 करोड़ रुपए के तो केवल Pinaka multi barrel rocket launcher ही खरीद लिए हैं और इन Pinaka multi barrel rocket launcher की मदद से इस समय Armenia की सेना ये चाहती है कि रशिया के ग्रेड यानी B M twenty one rocket launcher को Pinaka से पूरी तरीके से रिप्लेस कर दिया जाए, क्योंकि Armenia की सेना का कहना है कि जो भारत का Pinaka multi barrel rocket launcher है ये ग्रेड रॉकेट लॉन्चर से काफी ज्यादा एडवांस है।
अब तक Armenia ने भारत से तीन अलग अलग कैटेगरी के Pinaka multi barrel rocket launcher को खरीदा है, जिसमें Armenia ने भारत से Pinaka mark one, Pinaka enhance और गाइडेड Pinaka भारत से खरीदा है। जो हमारा Pinaka मार्क वन है, उसकी रेंज साढ़े सैंतीस किलोमीटर है। Pinaka इनहेंस की रेंज 45 किलोमीटर है और जो गाइडेड Pinaka है, उसकी रेंज 75 किलोमीटर के आसपास है। और इन रॉकेटों से Armenia की सेना काफ़ी आसानी से Azerbaijan के 75 किलोमीटर दूरी तक हमला करने में सक्षम है। इसके अलावा भी अब तक Armenia भारत से 6000 करोड़ रुपए के हथियार खरीद चुका है। और अगर आने वाले एक से दो दिनों के अंदर अंदर ही Armenia और Azerbaijan के बीच युद्ध होता है तो ये हथियार Azerbaijan की सेना की कमर को पूरी तरीके से तोड़कर रख देंगे।